और भाई क्या हाल है, तो ये है Mi 11x and Poco F3 का लेटेस्ट ग्लोबल स्टेबल अपडेट जो कि MIUI 14.0.7 के स्टेबल अपडेट के ऊपर बेस्ड है। अब इसमें आपको क्या कुछ मिलता है चलो बात करते हैं, पूरा एक्सपीरियंस मैं शेयर करूंगा। इसके रिगार्डिंग कमेंट्स आ रहे थे तो चलो रिव्यू करना स्टार्ट करते हैं। तो MIUI 14 का लोगो मिलेगा, उसके बाद यहाँ पे MIUI global version आपको मिलता है 14.0.7। और अगर आप इसके बिल्ड नंबर के अंदर देखोगे तो यहाँ पे EU मैंशनड है, यानी कि यूरोपियन वाला बिल्ड है। और ये Poco F3 का स्टॉक रोम आप इसको बोल सकते हो, बट आप इसको Mi 11x में भी इंस्टॉल कर सकते हो क्योंकि ग्लोबली जो Mi 11x है वो Poco F3 ही आपको मिलेगा। यहाँ पे इंटरफेस देखोगे तो ग्लोबल वाला मिलेगा, फाइव जी बी मेमोरी एक्सटेंशन है, एंड्रॉयड वर्जन 13 मिलेगा और फेब 2023 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी आपको बिल्कुल लेटेस्ट मिल जाता है। एज ऑफ now यही आपको लेटेस्ट मिलेगा। और पर्फ का कर्नल आपको यहाँ पर देखने को मिलता है और जो वर्जन है वो आप यहाँ पर भी चेकआउट कर सकते हो। अब डिटेल्ड में सभी चीज़ों को चेकआउट करेंगे, बट अगर आप चैनल पर नए हैं तो भाई सब्सक्राइब जरूर से कर सकते हो एंड प्लीज वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। मैंने इस रोम को या फिर इस अपडेट को इंस्टॉल किया है ऑरेंज फॉक्स रिकवरी से, तो अनलॉक्ड बूट लोडर होने की वजह से यहाँ पे डिवाइस मेरा नॉट सर्टिफाइड शो कर रहा है, बट अगर आपका भी शो करता है ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बैंकिंग ऐप्स आप यूज़ कर सकते हो। वाइड वैन एल वन आपको मिलेगा, गूगल फोटोज़ के अंदर आपको स्पूफिंग यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि ये भाई ग्लोबल वाली स्टॉक रोम आपको मिलती है। ये चार्जिंग स्पीड है और यहाँ पे आपको चार्जिंग के रिगार्डिंग प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पे जो आपका सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ है इसमें भी लो फ्रीक्वेंसी का इशू मेरे को देखने को मिला। तो यहाँ पे मैक्सिमम जो फ्रीक्वेंसी है वो 2.74 गीगाहर्ट्ज़ ये शो कर रहा था। तो मेरा फ़ोन अभी फिलहाल रूटेड है और मैंने यहाँ पर लेटेस्ट वाला जो है थर्मल को इंस्टॉल कर रखा है, ये 5.0 वर्जन है। अब इसके अंदर आपको मीडियम और गेमिंग वाला ऑप्शन मिल जाता है, मैंने गेमिंग वाला चूज़ किया और इसके साथ चेक करना चाहता था कि जो एक्सपीरियंस है वो कैसा रहता है, तो वो तो आपके साथ शेयर करूंगा। बट जो भी यूसेज हुआ है ना सारा का सारा वो इसी Thermals को फ्लैश करने के बाद में मैंने किया। एंड सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ में आपका 9% तक सीपीयू थ्रॉटल करता है और ये जो इशू है वो फिक्स हो चुका है। अराउंड 20 मिनट तक मैंने इसको रन किया था। ये गीकबेंच 6 के स्कोर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। एंड बैटरी कंजप्शन के लिए भाई मैं यही कहना चाहूँगा कि इसने ना अच्छे से डिटेक्ट नहीं किया। अगर आप देखोगे तो जो एक्टिव रेन है भाई इतना कम यहाँ पे शो कर रहा है और स्क्रीन ऑन टाइम आप चेकआउट कर सकते हो। तो थोड़ा सा इशू मेरे को लगा है यहाँ पर रोम साइड से या फिर एफ के एम की वजह से। सो यहाँ पे ना अच्छे से इसने डिटेक्ट नहीं किया, बट डीप स्लीप वगैरह वर्किंग है, आइडल रेन काफ़ी कम यहाँ पे आया। और ये मेरे को यहाँ पर जो है टाइम मैंने जो है चेकआउट किया सेटिंग्स में जाके, स्क्रीन ऑन टाइम के साथ में जो यूसेज है वो अराउंड 23% पर आवर के आसपास यहाँ पे मिल रही है, उससे वैसे कम है बट यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा ही बैटरी रेन मेरे को मिला है इस गेमिंग थर्मल को फ्लैश करने के बाद में। अब अगर आप इसके एंटूटू बेंचमार्क स्कोर देखोगे तो six lakh nine seven eighty thousand के आसपास आपको मिलेंगे और ये वाइल्ड लाइफ टेस्ट के स्कोर्स आप देख सकते हो। मैंने ये वाला थीम कस्टम लगा रखा है, इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। इस वीडियो के बाद जो है इसी थीम का वीडियो आएगा। तो ये मैंने यहाँ पर थीम स्टोर से अप्लाई कर रखा है। अब इसमें आपको पोको लॉन्चर मिलेगा बाय डिफॉल्ट, जो आप चेकआउट कर सकते हो। एंड इसका जो बेसिकली थीम आपको मिलता है ना, ये पोको वाला ही देखने को मिलेगा। सो स्टॉक पोको वाला है एंड पोको का ही लॉन्चर आपको यहाँ पर रोम के अंदर मिलता है या फिर इस अपडेट में मिलेगा। और वीडियो में अगर आप जाओगे तो फोर के थर्टी एफ का ऑप्शन है, पोर्ट्रेट है, नाइट साइट है, मोर में देखोगे तो ये सारे ऑप्शंस आपके वर्किंग है। और अगर आप यहाँ पे L M C eight point four को यानी कि जी कैम ट्राई करना चाहते हो तो वो भी फ्लॉलेसली आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे slow motion videos one by eight X तक वर्किंग है और फोर के सिक्सटी एफ पी एस वाले मोड्स वर्किंग है। इवन आपका जो अल्ट्रा वाइड मैक्रो कैमरा है वो भी यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली वर्क करेगा, जो कि आप चेकआउट कर सकते हो। तो जी कैम आप ट्राई कर सकते हो, यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब आपको पता है ये ग्लोबल वाला अपडेट है MIUI 14 का, और यहाँ पे आपको ब्लोटवेयर्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि मैं आपको चेक करवा देता हूँ। तो ये एक गेम सेंटर नेम से आपको मिल जाता है, पोको के काफ़ी सारे फ़ोन्स में है और इसमें भी आपको मिलेगा। और इसको आप अनइंस्टॉल नहीं कर सकते, तो ये डी जो है आप ब्लोटवेयर बोल सकते हो एंड इसको डी ब्लोट करने का कोई ऑप्शन आपको नहीं मिलता। मे भी आप पीसी के थ्रू इसको कर सकते हो, बट हाँ यहाँ पे डायरेक्टली फ़ोन से अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन आपको नहीं मिलता। डिफॉल्ट आपको गूगल डायलर और मैसेंजिंग ऐप मिलेगा, क्योंकि ये ओल्ड डिवाइस है एंड ओल्ड डिवाइस में जो है Xiaomi MIUI 14 के साथ इसको पुश नहीं करेगा, जो इनका स्टॉक वाला डायलर है। तो यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन की बात करें, ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की स्पीड भाई काफ़ी ज़्यादा अच्छी आपको मिल जाती है एंड जो एनिमेशन है वो बेटर आपको मिलेंगे। यहाँ पे आपको कोई लैग वगैरह नहीं आएगा। एज you can see जो ऑप्टिमाइजेशन आपको मिलती है ऐप ओपनिंग क्लोजिंग में, या फिर जो रैम मैनेजमेंट है वो आपको मैं चेक करवाऊंगा। तो डे टू डे यूसेज में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। जो ऑप्टिमाइजेशन है यूआई की, चाहे वो पोको लॉन्चर हो या फिर जो है MIUI का सिस्टम लॉन्चर हो, यहाँ पर आपको ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। मेरे को लैग वगैरह कहीं भी देखने को नहीं मिला, सिस्टम ऑलमोस्ट स्टेबल ही आपको देखने को मिलेगा। और जो रैम मैनेजमेंट है वो भी काफ़ी अच्छा है। ऊपर आपको जो है ये एडिशनल जो एक्सपेंडेड रैम है वो भी शो करता है। लेफ्ट साइड में जो गूगल कार्ड्स है मैं उसकी ऑप्टिमाइजेशन अगर आपको चेक करवाऊँ तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर जो है ऑप्टिमाइजेशन देख सकते हो। कुछ इस तरीके से आपको जो है स्क्रोलिंग में कोई लैग वगैरह नहीं आएगा। ये भी काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड है। अब टाइम है MIUI 14 के फीचर्स को एक्सप्लोर करने का। पहला फीचर आपको मिल जाएगा यहाँ पर सेटिंग्स में से टेक्स्ट को कॉपी करने का एंड यहाँ पे आप डायरेक्टली कॉपी कर सकते हो, ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा। विजेट स्टोर नया देखने को नहीं मिलेगा, एज यू कैन सी ये पोको के लिए रोम है, MIUI 14 है, तो यहाँ पे आपको वो चीज़ें देखने को नहीं मिलती। उसके साथ सुपर आइकॉन का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा क्योंकि ये पोको लॉन्चर है। और उसके बाद जो ऐप वॉल्ट है इसका शॉर्टकट आ चुका है वैसे तो, बट ऐप वॉल्ट के अंदर भी कोई जो है नए विजेट्स को ऐड करने का ऑप्शन आपको नहीं मिलता। ये विजेट वैसे यहाँ पे जो है एक वेदर वाला आपको नया सा देखने को मिल जाता है, बट आप इसको डायरेक्टली होम स्क्रीन पे प्लेस नहीं कर सकते और इसको मैंने अपडेट कर रखा है। बट यहाँ से आपको जो है वेदर वाले ऑप्शंस मिल जाएंगे, बट वो वाला जो विजेट है वो यहाँ से भी आप I think add नहीं कर सकते। तो MIUI 14 के अंदर कोई ज़्यादा चेंजेस आपको नहीं मिलते क्योंकि ये पोको का MIUI आपको मिलता है, MIUI 14 है। और यहाँ पे आपको ऑप्टिमाइजेशन तो अच्छी मिल जाती है, बट भाई फीचर्स के साथ काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है। अब सेटिंग्स में देखोगे तो लेआउट आपको मिल जाएगा, लेटेस्ट अपडेटेड है, और यहाँ पे जो आइकॉन्स है वो भी आपके अपडेटेड हैं। अगर आप डिस्प्ले में आओगे तो यहाँ पे कलर स्कीम का ऑप्शन है, रिफ्रेश रेट का यूआई ओल्ड मिलेगा, और ये एआई इमेज इंजन के ऑप्शंस हैं। साउंड एंड वाइब्रेशन में भी देखोगे तो जो हैप्टिक वाला यूआई है वो नया आपको नहीं मिलता। यहाँ पे साउंड इफेक्ट्स में डॉल्बी एटमॉस आपको मिलेगा, और नोटिफिकेशंस के अंदर अगर आप देखोगे तो ये आपको जो है नोटिफिकेशन शेड के ऑप्शंस मिलेंगे। एंड स्टेटस बार के अंदर ये ऑप्शंस आप चेकआउट कर सकते हो। इसका जो स्टॉक लॉन्चर है वो पोको लॉन्चर है, और यहाँ पे एनिमेशन स्पीड का ऑप्शन है, गूगल डिसेबल कर डिस्कवर का ऑप्शन मिलेगा, और ऐप ड्रॉर की सेटिंग्स आपको मिल जाती है। यहाँ पे नेविगेशन वाले ऑप्शंस हैं, और आइकन साइज और उसमें जो बैकग्राउंड कलर है ये आपका वर्किंग है, बट मैंने अभी थीम डिफरेंट लगा रखा है। अगर आप पोको वाला लगाओगे तो वहाँ पर आपका वर्क करेगा। Double tap to lock screen का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, और यहाँ पे हॉरिजॉन्टल का ऑप्शन है, शो मेमोरी स्टेटस का ऑप्शन है, और MIUI 14 के वॉलपेपर्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। मैं आपको चेक करवा देता हूँ। तो ये MIUI 14 के लेटेस्ट वॉलपेपर्स हैं, बट ये डायनेमिक वाले आपको नहीं मिलते, इसका ध्यान रखना। अगर आप बैटरी में देखोगे तो परफॉर्मेंस मोड है, कोई एक्स्ट्रा ऑप्शन नहीं मिलता। अब जो स्पेशल फीचर्स हैं वो सारे के सारे मूव हो चुके हैं एडिशनल सेटिंग्स में। यहाँ पे साइड बार का ऑप्शन मिलेगा, और यहाँ पे memory extension up to five G B और सेकंड स्पेस का भी ऑप्शन है। और भाई MIUI 14 में आप यहाँ पर जो है डबल ये आप चेकआउट कर सकते हो, तो डबल आपको यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो में ऐप्स को ओपन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। कुछ इस तरीके से ये साइड में स्टिक हो जाते हैं, आप इनको कहीं भी मूव कर सकते हो। एंड थर्ड अगर हम ओपन करने की कोशिश करें तो भाई थर्ड आपका वर्क नहीं करेगा। कुछ इस तरीके से प्रीव्यू आपको देखने को मिल जाएगा।
मैंने तो भाई
इस अपडेट के लिए यहाँ पर मैजिस्क में लेटेस्ट थर्मल प्रोफाइल्स को इंस्टॉल कर रखा है, बेसिकली Thermals को इंस्टॉल कर रखा है। तो यहाँ पे ना जो परफॉर्मेंस है वो बूस्ट होनी चाहिए, बट एक्चुअली में ऐसा नहीं है। अगर मैंने Mi 11x का रिव्यू भी कंसिडर करूँ ना तो Mi 11x का जो MIUI 14 Indian update आया था तो उसमें भी परफॉर्मेंस डाउन थी, एंड इसमें भी जो परफॉर्मेंस है वो आपको डाउनग्रेडेड देखने को मिलती है। अगर आप क्लोज रेंज में यहाँ पर देखोगे, बूट कैम्प में मैंने यहाँ पर ट्राई किया गेम प्ले करने का, और ये इनिशियल मैच था, बिल्कुल फ़ोन नॉर्मल भाई ठंडा था, कोई यहाँ पे हीटिंग वगैरह मेरे को देखने को नहीं मिला था, बट स्टिल यहाँ पे एफपीएस मेजर ड्रॉप हो रहे थे। तो ये चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि ये जो अपडेट है ये गेमिंग के लिए बेस्ट आपको नहीं मिलता, और लो फ्रिक्वेंसी का भी इशू है, तो अगर आपके फ़ोन में भी ये इशू है तो कमेंट्स में बताना, और आपका जो एक्सपीरियंस है इस अपडेट के साथ कैसा है वो भी शेयर कर सकते हो। बट मैं ये वाला अपडेट गेमिंग के लिए रिकमेंड नहीं करूँगा। गेमिंग के लिए अगर आपको चाहिए तो भाई आप MIUI 13 के ऊपर रहो, वहाँ पे आपको बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा। That's all for this video, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।